जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, मंगल ग्रह मेष राशि और वृश्चिक राशि के स्वामी ग्रह हैं और इनको लाल ग्रह, क्रोधी ग्रह, ऊर्जा का ग्रह भी कहा जाता है। 22 फरवरी सोमवार के दिन ये अपनी राशि मेष राशि से निकलेंगे और शुक्रदेव की राशि वृषभ राशि में गोचर करने वाले हैं। अब ये मंगल का जो राशि परिवर्तन है ये बड़ा महत्वपूर्ण होने वाला है। मंगल वैसे तो क्रूर ग्रहों में आता है, लेकिन हमारे साहस, हमारी निडरता और योद्धा और ऊर्जावान ग्रह के रूप में ये जाना जाता है, यानी इन सभी चीज़ों के कारक ग्रह ये माने जाते हैं। अगर ये हमारी कुंडली में उच्च स्थान पर बैठे हों तो वो व्यक्ति बेहद साहसी होता है, निडर होता है, मानसिक रूप से सक्रिय होता है और महत्वाकांक्षी होता है। और अब ये वृषभ का, वृषभ राशि में मंगल का जाना कई तरह के परिवर्तन करेगा। कुछ लोगों को ये बड़े अच्छे मुनाफे देगा तो कुछ को ये सावधानी रखने के लिए प्रेरित करेगा। तो अब इस मंगल के गोचर का जो बेनिफिट होगा वो छह राशियों को सबसे अधिक है, यानी मंगल इन छह राशि वाले लोगों के लिए मंगल ही मंगल करने वाले हैं, बड़े अच्छे मुनाफे देने वाले हैं। किस तरह से देंगे और किन राशियों को देंगे, चलिए विस्तार से जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले, आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो जिन राशियों की हम बात करें उनमें सबसे पहली राशि है वृषभ राशि। अब ये जो मंगल का गोचर है वृषभ राशि में ही होगा, यानी कि वृषभ राशि के लोगों के लग्न में होगा। तो इस तरीके से ये आपकी राशि के लिए बड़े शुभ परिणाम लेकर आया है। हालांकि यहाँ पहले से राहु विराजमान है, लेकिन अब क्या होगा, स्थिति कैसी बनेगी, राहु और मंगल की युति होगी। इस दौरान आपके अगर कोई विवाद चल रहे थे तो एक एक करके सभी विवाद खत्म होते नजर आएंगे। शत्रुओं की चाल से आप बच पाएंगे, उनके जो वो हमारे आपके जीवन में परेशानियां खड़ी कर रहे थे उन सभी से आपको निजात मिलेगी। और ख़ास तौर से कार्यक्षेत्र के लिए मंगल का ये गोचर आपके लिए बहुत लाभदायक सिद्ध होगा, बड़ा कारगर सिद्ध होगा। एक तो आपके अंदर आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और जब आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा तो आप अपने कामों में ध्यान देंगे और अच्छे तरीके से कर पाएंगे। जो काम पेंडिंग पड़े थे उनको पूरा कर पाएंगे। निवेश करना चाहते थे, काफ़ी दिनों से प्लान प्लान कर रहे थे निवेश करना है, निवेश करना है, तो थोड़ा ही निवेश निवेश करने का मतलब ये नहीं होता कि आपको बहुत ज़्यादा निवेश करना है, अपनी हैसियत के अनुसार आप छोटा छोटा निवेश कर सकते हैं और ये निवेश करना आपके लिए बड़ा फ़ायदेमंद रहेगा। व्यापार कर रहे लोगों को अच्छा मुनाफा मिलेगा और ये जो मंगल का गोचर है प्रॉपर्टी से जुड़े लोगों को बड़ा अच्छा फ़ायदा कराएगा। प्रॉपर्टी डीलिंग या जमींदार जमींदारी या फिर ठेकेदारी, इस तरह के जो काम हैं उनसे बड़ा फ़ायदा मिलेगा। छात्रों के शिक्षा में आ रही रुकावटें भी खत्म होंगी, परेशानी दूर होंगी और आपको परिजनों का सहयोग भी प्राप्त होगा, तो आपके लिए बड़ा सुंदर है। दूसरी राशि कर्क राशि।
मंगल का गोचर आपकी राशि के लिए बड़े अच्छे परिणाम लेकर आया है। एक तो ये आपके कर्जों से मुक्ति दिला सकता है। मंगल कर्जों से मुक्ति दिलाने के लिए बहुत फ़ेमस है। यानी अगर किसी को कर्ज से मुक्ति चाहिए तो मंगल के उपाय करें और मंगल का ये गोचर कर्जों से मुक्ति दिलाने में कामयाब होगा। आय में वृद्धि के योग बनेंगे। परिवार के साथ बड़ी अच्छी बॉन्डिंग होगी। आपके भाई बहन भी अपनी कार्यक्षेत्र में प्रगति कर पाएँगे। आपके भाई बहनों के लिए भी समय अनुकूल रहेगा और आप उनका भरपूर सहयोग भी करेंगे। आप अपने हर लक्ष्य की प्राप्ति करते नज़र आएँगे और यदि प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेते हैं तो उनको अच्छी सफलता प्राप्त होगी। लव लाइफ में नयापन आएगा, ऊर्जा अंदर बढ़ेगी, रोमांस बढ़ेगा। रोमांस बढ़ेगा, प्रेम जीवन के लिए सबसे अधिक उत्तम है, क्योंकि शुक्र जो है वो प्रेम के कारक ग्रह हैं, काम वासना के कारक ग्रह हैं। तो यहाँ मंगल उनके अंदर ऐसी उत्तेजना बढ़ाएगा, ऊर्जा बढ़ाएगा तो रोमांस में वृद्धि होगी। कार्यक्षेत्र में अच्छा योगदान देंगे, वरिष्ठ अधिकारियों के बीच आपकी छवि बड़ी अच्छी होने वाली है। अब बात करते हैं तीसरी राशि की। तो तीसरी राशि है सिंह राशि। मंगल का ये राशि परिवर्तन सिंह राशि के लोगों के लिए बेहद अनुकूल साबित होगा। इस दौरान आपको अपने जीवन के हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। नए व्यवसाय की शुरुआत आप कर पाएँगे। आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, जिसका प्रभाव कार्यक्षेत्र में, सामाजिक जीवन में आपको देखने को मिलेगा। आर्थिक स्थिति मज़बूत होती दिखेगी। कुछ जो आपके पुराने निवेश हैं, उनसे लाभ मिलना शुरू हो जाएगा, जिससे आपके आर्थिक कोष में वृद्धि होगी। दान पुण्य के कार्यक्रम में भाग लेंगे, ज़रूरतमंद लोगों की मदद के लिए धन भी खर्च करेंगे। बेकार के कार्यों में समय बिल्कुल बर्बाद ना करें, अपने जो ध्यान है केवल अपने लाभ के कार्यों में देंगे तो बड़ा उत्तम रिज़ल्ट आपको प्राप्त हो सकता है। इस चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अब बात करते हैं चौथी राशि की। तो चौथी राशि है तुला राशि। तुला राशि के लोगों के लिए मंगल का गोचर सर्वश्रेष्ठ उत्तम रहने वाला है। ये आपके पराक्रम में वृद्धि करेगा और अचानक से लाभ की संभावनाएँ बढ़ाएगा, लाभ प्राप्ति के योग बनाएगा, जिसमें भाग्य का भी साथ मिलेगा। अगर कोई कानूनी विवाद चल रहा है तो उसमें विजय मिलेगी। आपको अपने स्वभाव में भी सुधार देखने को मिलेगा। परिवार का वातावरण बड़ा अच्छा रहेगा, परिवार में मन लगेगा, एक दूसरे का साथ मिलेगा और सदस्यों के बीच प्रेम की भावना बढ़ेगी। एक दूसरे का सहयोग करते नजर आएँगे। इस दौरान आपके जीवन में, आर्थिक जीवन में सम्मान की प्राप्ति तो होगी ही होगी, उन्नति भी होगी। जो छोटे व्यापारी हैं इस राशि के, उनको लाभ होगा। पुरानी देनदारियों से मुक्ति मिलेगी। यानी आपके कार्यक्षेत्र में बड़े अच्छे विकास होने वाले हैं और कुछ लोगों की मदद से लाभ के योग भी बनने वाले हैं। अब पांचवी राशि, धनु राशि। धनु राशि के लोगों के लिए मंगल का गोचर बड़ा उत्तम रहेगा। इस दौरान आपके वेतन में वृद्धि होगी।
आप को बड़े अच्छे अवसर प्राप्त होंगे अपनी अपनी अनुभव के हिसाब से, अपनी कला को प्रदर्शित करने के लिए, अपने योजनाओं को आगे ले जाने के लिए बड़े अच्छे अनुभव मिलेंगे, अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, कुछ अच्छे लोगों से मुलाकात होगी और ऐसे लोगों से मुलाकात होगी जिनका फ़ायदा आपको भविष्य में देखने को मिलेगा। इस दौरान आपको हर तरह से सकारात्मक रिजल्ट मिलेंगे। कोई पुरानी बीमारी चल रही थी तो आपको बीमारियों से मुक्ति मिलेगी। नौकरी बदलने का अगर आपके मन में विचार है तो भी समय अनुकूल है, आप प्रयास करें, प्रयास करेंगे तो रिजल्ट अच्छा मिलेगा। और धन के मामले में दूसरों पर निर्भर कम रहें, इस चीज़ का भी ध्यान रखें। नया बिजनेस करने के बारे में भी आप विचार कर सकते हैं। नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो उस तरफ आप कदम ज़रूर बढ़ाएं। संतान के लिए अच्छा समय है, आपके और आपकी संतान के बीच में बॉन्डिंग बहुत अच्छी रहेगी। विद्यार्थियों के लिए भी बेहद अच्छा समय रहने वाला है। आप छठी और अंतिम राशि जो कि है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लोगों के लिए मंगल का वृषभ राशि में गोचर आपके गौरव, आपके सम्मान को बढ़ाएगा। इस दौरान जमीन से जुड़े मामले सबसे अधिक लाभदायक रहेंगे आपके लिए। धन लाभ के योग बनेंगे। कार्यक्षेत्र में उत्साह होगा, पराक्रम में वृद्धि होगी। आप अपने घर की मरम्मत करा सकते हैं, साज सज्जा पर खर्चा करा सकते हैं, कुछ नया वाहन खरीद सकते हैं, घर के लिए कुछ कीमती चीज़ खरीद सकते हैं। काम से, से काम के सिलसिले में कुछ यात्राएं भी करने को मिलेंगी और लव लाइफ ऊर्जावान रहेगी, लव लाइफ बेस्ट रहेगी, रिश्ते काफ़ी मजबूत रहेंगे। सामाजिक कार्य करते हैं यदि आप या समाज से जुड़े हैं तो समाज के बीच आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी और इस दौरान आपको कई ऐसे अवसर प्राप्त होंगे जिनसे आप अच्छा लाभ अर्जित कर सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।